मिस्ट्री इंडिया बने, सूपर हेरो बने इनकी कोई भी फिल्म आती है तो वो बॉक्स ओफिस पे तहल का मचा देती है वहीं आपको बता दो तो भाई जान की एक जो फैन फॉल्लविंग है काफी लंबी चौड़ी अपने पास रखते हैं इन दिनों एक्टर्स जो मच अवेटेट फिल्म अपनी टाइगर 3 को लेकर के काफी ज़्यादा चर्चाओ का विसे बने हुए इस फिल्म के ट्विलर के आने से पहले ही धमाल मच चुका है और हर कोई इस फिल्म को बेसबरी से इंतिजार कर रहा है उसके बाद जब अनिल कपूर से मीडिया ने पूछा कि आपको इस फिल्म का ट्रिलर कैसा लगा तो अनिल कपूर का ये कहना था कि मुझे पक्का पता है कि ये जो फिल्म है वो हिट जाएगी और वैसे मैंने भी सल्मान खान के साथ बहुत सारी फिल्में की है तो मुझे पता है कि सल्मान खान की जो एक्टिंग है वो लोगों के दिलों पर राज जरूर करेगी वैसे सलमान खान की बात करी रहे हैं तो ये भी बात कर लें ये Tiger 3 के वापसी देखने के लिए जो audience है वो काफी ज़्यादा बेताब हो चुके बड़े स्क्रीन पे और लोगों का ये कहना है कि जो पहले दिन पर ही 100 करोर से ज़्यादा का collection करेगी हाला कि देखने वाली बात ये होगी कि जब ये फिल्म आती है तो कितना collection करके दिखाती है वो आपको तभी पता चलेगा और सबसे बड़ी बात इस फिल्म को लेकर के ये है कि इस फिल्म के अंदर आपको शारुखान तो देखने को मिलेंगे ही लेकिन साथ में आपको रितिक रोशन का भी action देखने को मिलेगा क्योंकि ये spy universe जो है ये स्राज की आपको इस फिल्म के अंदर ही सारा धमाका देखने को मिलने वाला है बाकि दोस्तों आप कितने excited है इस फिल्म को लेकर के हमको comment करके जरूर बताए